नमस्कार साथियों, मैं मनीष मेवाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। तो हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 12 की राजनीति विज्ञान, और राजनीति विज्ञान में हम पढ़ रहे हैं स्वतंत्र भारत की राजनीति वाली किताब का अध्याय दो, एक दल के प्रभुत्व का दौर, और आज है उसका लेक्चर नंबर सिक्स। और आज इसी लेक्चर के साथ हमारा जो चैप्टर है, ये अध्याय वो भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा और इस किताब के हमारे दो अध्याय हैं वो पूरे हो जाएंगे। इसके बाद हम तीसरा अध्याय और पढ़ेंगे नियोजित विकास की राजनीति वाला, क्योंकि ये जो तीनों चैप्टर्स हैं तीनों एक दूसरे के साथ इनका लिंक है, एक दूसरे के साथ इनका जुड़ा हुआ है। क्यों है? क्योंकि हमने चैप्टर वन में पढ़ा था कि भारत के सामने तीन चुनौतियां थी, एकता की, लोकतंत्र की और विकास की। एकता वाला हम पहला चैप्टर पढ़ चुके हैं, दूसरे में लोकतंत्र की पूरे में बात करते हुए आए हैं, और अब तीसरे में हम बात करेंगे विकास की या डेवलपमेंट की। तो तीनों चैप्टर एक साथ हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। समकालीन विश्व राजनीति वाले में हम लोग अध्याय एक शीत युद्ध का दौर पढ़ चुके हैं, परंतु इस बार दो हजार तेईस चौबीस के लिए एनसीईआरटी ने वो चैप्टर हटा दिया है। परंतु मैं फिर भी सभी विद्यार्थियों को यही कहूंगा कि अगर जिसने भी अगर वो चैप्टर नहीं पढ़ा तो पढ़िएगा जरूर, क्योंकि चैप्टर नंबर टू जो होगा वो पूरा का पूरा उससे जुड़ा हुआ होगा, पूरा का पूरा लिंक होगा। एनसीईआरटी ने हटा दिया है, कोई बात नहीं, पर आप चैप्टर वन पढ़िएगा शीत युद्ध का दौर, और फिर जब हम चैप्टर टू शुरुआत करते हैं तो उसमें आपको मदद मिल जाएगी, अच्छा आपको समझ में आ जाएगा। चलिए आज के लेक्चर में क्या पढ़ना है, आज ज्यादा टॉपिक नहीं है हमारे पास, सिर्फ दो ही टॉपिक बचे हैं। एक है मेन टॉपिक है जो है कि विपक्षी पार्टियों का उद्भव, तो कौन-कौन सी विपक्षी पार्टियां उस समय थी, उसके अलावा बॉक्स में जो स्वतंत्र पार्टी के बारे में दे रखा है उनके बारे में जानेंगे, और आज विशेष में हम जानेंगे सी राजागोपालाचारी जी के बारे में और श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बारे में। ओके, चलिए आज का लेक्चर करते हैं शुरू। विपक्षी पार्टियों का उद्भव। देखिए, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि जब हम 1950 वाले दौर में हैं, 1950 वाले दौर में हैं, जब इलेक्शंस हो रहे हैं, जब पहला जो लोकसभा का आम चुनाव कराया गया उन्नीस सौ बावन में, फरवरी के उन्नीस सौ बावन में, जिन्हें हम उन्नीस सौ बावन का चुनाव कहते हैं, उस समय में हम ये मान सकते हैं कि जो एक मेन पार्टी है, अगर हम कहें एक जो मुख्य दल है, मेन जो पार्टी है वो कांग्रेस है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं। आप इस बात को बड़े ही अच्छे से समझ सकते हैं कि जो मेन पार्टी है वो कांग्रेस है, परंतु कांग्रेस के अलावा भी बहुत सी पार्टियां हैं। ऐसी बात नहीं है कि कांग्रेस के अलावा कोई दूसरी पार्टियां नहीं है। अगर हम कहें जो अदर पार्टी हैं, जो अन्य दल हैं, वो भी हैं। अन्य दल आपको बहुत से देखने को मिलेंगे। जैसे एक उदाहरण के तौर पर ही मैं कहूं कि CPI Communist Party of India था, उसके अलावा हमने देखा स्वराज पार्टी थी, उसके अलावा आज हम लोग पढ़ लेंगे स्वतंत्र पार्टी है। तो ऐसी बहुत सी पार्टियां उस समय भी हमें देखने को मिली है। तो अगर मैं ये कहूं कि मेन पार्टी कांग्रेस थी, और मेन पार्टी कांग्रेस के होने के क्या कारण थे वो जान चुके थे, क्योंकि उनको, अ, जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ, स्वतंत्रता का आंदोलन हुआ, उसकी विरासत के रूप में कांग्रेस जीत गई। लोगों के दिमाग में सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस का नाम ही आता था कि हमें वोट किसको देना है, कांग्रेस को देना है। परंतु दूसरी पार्टियां भी थी। जब एक पार्टी है और दूसरी पार्टियां भी हैं, तो ये सब हमें क्या दर्शाता है कि हमारे यहाँ पे लोकतंत्र था।
हमारे यहाँ पे लोकतंत्र था, हमारे यहाँ पे डेमोक्रेसी थी। कैसे थी ये डेमोक्रेसी? क्योंकि यहाँ पे लोगों को चयन का मौका मिल रहा है, लोगों को चुनने का मौका मिल रहा है। और लोकतंत्र क्या कहता है? लोकतंत्र यही कहता है कि चयन का अवसर होना चाहिए आपके पास। अगर आपके पास चयन का अवसर है तो मतलब आपके पास लोकतंत्र है। आपके पास विकल्प होना चाहिए, आपके पास ऑप्शन होना चाहिए, मैं ये नहीं मैं ये कर सकता हूं, मैं ये नहीं ये कर सकता हूं। यहां पर भी ऑप्शन था कि हम कांग्रेस को भी चुन सकते हैं और हम दूसरी पार्टी को भी चुन सकते हैं। वो एक अलग दूसरा डिफरेंस, एक अलग इश्यू आ जाता है जब हम लोग ये कह देते हैं कि कांग्रेस जीत गई, वो एक उसके अलग कारण है, परंतु लोगों के पास तो चॉइस तो थी। और ऐसा हम कहें जब कांग्रेस ने 364 सीट्स जीती हैं तो यहाँ पर सीपीआई ने भी तो 16 सीटें जीती हैं, भारतीय जनसंघ ने भी तो 3 सीटें जीती हैं, तो सीटें तो जीती हैं और लोगों को चॉइस भी थी कि भाई हम कांग्रेस के अलावा भी किसी को चुन सकते हैं। तो भारत का लोकतंत्र शुरुआत से ऐसा नहीं था, कभी भी ऐसा नहीं रहा कि जिसमें कोई पार्टियां ना हो, सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी रही। इसीलिए मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में ये चीज समझाई थी कि भारत में एक दल का प्रभुत्व रहा है, डोमिनेंस रहा है, एक दलीय व्यवस्था नहीं रही जहां पर सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी सुप्रीम हो, बाकी दूसरी पार्टियां नहीं होंगी। और ये चीज आप उन्नीस सौ बावन से ही नोट करते हो, पहले ही चुनाव से नोट करो कि हमारे पास और भी पार्टियां थी, और भी विकल्प थे, और भी चयन थे, हम उनमें से भी किसी ना किसी को चुन सकते थे। बहुदलीय लोकतंत्र वाले अन्य अनेक देशों की तुलना वक्त भी भारत में बहुविध और जीवित विपक्षी पार्टियां थी। तो देखो, अब जब उस समय बहुदलीय लोकतंत्र वाली व्यवस्था चल रही थी पूरी दुनिया में, जहां पर मल्टी पार्टी सिस्टम था, बहुत सारी पार्टियां थी, उस समय भी, भी भारत में बहुविध अलग-अलग प्रकार की पार्टियां थी और जीवंत विपक्षी पार्टियां थी। ऐसी पार्टियां नहीं कि जो सिर्फ नाम मात्र है। जैसे आज मैं कहूं, आज भारत में कम से कम साढ़े सात सौ से ज्यादा पार्टियां इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग के पास क्या है बच्चों, रजिस्टर्ड है, उनका नाम वहां पे लिखा हुआ है। परंतु अगर मैं कहूं इन साढ़े सात सौ में से हमें कुछ ही एक्टिव पार्टियां नजर आती है, कुछ ही जीवंत पार्टियां हैं जो सच में जोड़ लगा रही है, कुछ बना करके भूल गए, कुछ का काम चल रहा है, कोई कहीं कहीं छोटे मोटे इलेक्शंस लड़ रही है, दैट्स ऑल। बाकी बड़ी पार्टियों में कुछ का ही नाम आता है। तो परंतु उस समय में भी कुछ जीवंत विपक्षी पार्टियां थी, एक्टिव जो पार्टी हम कह सकते हैं जो कांग्रेस का विरोध कर रही है, कांग्रेस की आलोचना कर रही है, ये। और आज का टॉपिक इसलिए भी आपको इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आप इस चीज को समझेंगे कि अलग-अलग पार्टियां होने के बावजूद, अलग-अलग लोग होने के बावजूद, अलग-अलग विचारधारा को समर्थन करने के बावजूद भी उस समय के नेताओं में एक दूसरे के प्रति सम्मान का भाव था। एक दूसरे की विचारधारा चाहे अलग हो, परंतु दोनों विचारधाराओं का सम्मान किया जाता था। और अगर सच में वो व्यक्ति किसी पोस्ट को डिजर्व करता था तो उस व्यक्ति को उस पोस्ट पे ला करके बिठाया जाता था, चाहे उसे कितनी ही दुश्मनी हो, चाहे कितनी कट्टरता हो। तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आज का आपके लिए है। इनमें से कई पार्टी उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव से कहीं पहले बन चुकी थी, तो कुछ 1952 के पास आकर के बनी और कुछ काफी पहले ही बन चुकी थी। अगर वो पहले बन चुकी थी तो हम कह सकते हैं कि उनका कांग्रेस के अंदर ही सब कुछ था। ये अगर ये बड़ी वाली पार्टी, ये बड़ा वाला बॉक्स अगर कांग्रेस है तो इसके अंदर कोई दूसरी दूसरी पार्टियां हैं, जैसे हम कहें सीएसपी, ठीक है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी, फिर जो बाद में जाकर के सोशलिस्ट पार्टी बनती है। तो ऐसे अलग-अलग थे पर सब मिले हुए थे।
इनमें से कुछ ने 60 और 70 के दशक में देश की राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब इनमें से कुछ ने 60 और 70 के दशक में, मतलब मैं कह सकता हूं 1961 से लेकर के 70 वाला दौर और ये 70 से इकहत्तर से 80 वाला दौर, इस वाले दौर में बड़ी ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण भूमिका इसमें निभाई है। अगर जैसे हम लोग कहते हैं कि एक तो सीपीआई का आप नाम ले लीजिए, जनसंघ का नाम ले लीजिए, इन सबने बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आज की लगभग सभी गैर कांग्रेसी पार्टियों की जड़ें 1950 के दशक की किसी ना किसी विपक्षी पार्टी में खोजी जा सकती है। तो आज जितनी भी गैर कांग्रेसी पार्टी है, आज अगर आप देखें कि जो भी नॉन कांग्रेस वाली पार्टी, मतलब कांग्रेस के अलावा जो कोई भी पार्टी है, आप उसकी जड़ें कहीं ना कहीं किसी ना किसी 1950 की पार्टी में देख सकते हो। चलिए सर उदाहरण दीजिए। उदाहरण सबसे पहला मैं कहूं कि भारतीय जनसंघ, भारतीय जनसंघ का पढ़ा है तो भारतीय जनसंघ से आज कौन सी पार्टी बन चुकी है? आज बन चुकी है भारतीय जनता पार्टी, या जिसे हम लोग कहते हैं बीजेपी हम लोग कहते हैं। हम लोगों ने पढ़ा सोशलिस्ट पार्टी के बारे में, या हम कहें कि हम समाजवादी पार्टी के बारे में पढ़ करके आए हैं, सोशलिस्ट पार्टी के बारे में पढ़ करके आए हैं, तो बोले सर जी बिल्कुल पढ़ करके आए हैं। तो आज कौन कौन सी पार्टियां देखने को मिलती है? मैं कहूंगा समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव की, ठीक है, समाजवादी जो पार्टी है वो सोशलिस्ट पार्टी का भाग रही है। इसी के अलावा अगर हम देखें राजद, ठीक है, ऐसे बहुत से दल हैं जो हम पहले पढ़ चुके हैं। इन सब की जड़ें मतलब अब ये कब रही है? ये 1950 के दौर में रही है, परंतु आज जो मौजूदा पार्टी देखने को मिल रही है इनका लिंक कहीं ना कहीं जो पहले की पार्टियां थी 1950 के दौर की पार्टियां थी उनके साथ लिंक देखने को मिल रहा है। तो मतलब जितनी भी आज गैर कांग्रेसी पार्टी है उनकी कहीं ना कहीं शुरुआत 1950 के दशक में हो चुकी थी और कहीं ना कहीं वो विपक्ष की भूमिका निभा रही थी। 1950 के दशक में इन सभी विपक्षी दलों को लोकसभा अथवा विधानसभा में कहने भर को प्रतिनिधित्व मिल पाया। अगर अब 1950 के दशक में हम लोग देखें तो इनमें से सभी जो विपक्षी दल है उनको लोकसभा और विधानसभा में सिर्फ कहने भर का, मतलब मैं कह सकता हूं कहने भर का मतलब है सिर्फ और सिर्फ नाम मात्र प्रतिनिधित्व मिल पाए, जिसका कोई तात्पर्य नहीं, कोई अर्थ नहीं, एक सीट दो सीट ऐसे। जैसे मैं कहूं उन्नीस सौ पचास बावन के चुनाव में भारतीय जनसंघ को 3 सीटें मिली, उस समय सीपीआई को 16 मिली, परंतु 16 सीटें भी कम ही है, परंतु सेकंड नंबर पर है। ठीक है, ये बिल्कुल एक ऐसा उदाहरण है, आपके 10 में से 2 मार्क्स आए पर आप फिर भी फर्स्ट नंबर पे हो, क्योंकि बाकी सबके तो 2 भी नहीं आए, पर वो मार्क्स अच्छे नहीं है, कोई सेकंड नंबर पे आकर के भाई मार्क्स अच्छे नहीं, फर्स्ट पे आकर के मार्क्स अच्छे नहीं, वो 2 नंबर कम है तो कम ही है। फिर भी इन दलों की मौजूदगी ने हमारे शासन व्यवस्था के लोकतांत्रिक चरित्र को बनाए रखने में निर्णायक भूमिका निभाई। देखिए, इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह नहीं है कि कौन सी पार्टी कितने सीटें जीत रही थी, कितना परसेंटेज वोट उनको मिल रहा था। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन विपक्षी दलों के होने के कारण हमारा लोकतंत्र जो चरित्र है वो बना रहा, लोकतांत्रिक जो चरित्र है हमारा वो बना रहा। लोकतांत्रिक चरित्र हमारा कैसा बना रहा, देखिए अगर मैं कहूं कि लोकतंत्र जब हम कहते हैं तो लोकतंत्र का सीधा सा अर्थ हमारे पास आना चाहिए चयन करने का अवसर हो हमारे पास। क्या हो? चयन का अवसर हो, चुनने का हमारे पास मौका होना चाहिए। और चयन के अवसर के लिए आपको क्या चाहिए? ज्यादा से ज्यादा दल होने चाहिए, ज्यादा से ज्यादा पार्टियां होनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा कैंडिडेट होने चाहिए। अब ये ज्यादा से ज्यादा जब दल थे, ये बहुविध दल थे या मल्टी पार्टी सिस्टम था, इतनी पार्टियां थी, चाहे इनमें से किसी को सीटें मिली नहीं मिली, किसी को कम मिली ज्यादा मिली, सब कुछ ठीक था, परंतु ये ज्यादा से ज्यादा दल होने के कारण क्या हुआ, लोगों को चुनने का अवसर मिला, और चुनने का अवसर मिला इसका मतलब लोकतंत्र था। मतलब ये चीज क्या दर्शा रहा है, ये दर्शा रहा है कि भारत का लोकतांत्रिक चरित्र रहा है, मतलब भारत का जो कैरेक्टर है वो कैसा रहा है, लोकतंत्र वाला चरित्र रहा है। कभी भी भारत में ऐसा नहीं कह सकते कि लोकतंत्र नहीं था या डेमोक्रेसी नहीं थी। इन विपक्षी पार्टियों की मौजूदगी ये दर्शाती है कि लोकतंत्र है, और बिल्कुल फ्री और फेयर जो इलेक्शंस हुए, ठीक है ना, मुक्त और निष्पक्ष जो चुनाव हुए, वो भी दर्शाता है कि हमारा लोकतांत्रिक चरित्र रहा है। इन दलों ने कांग्रेस पार्टी की नीति और व्यवहारों की सुचिंतित आलोचना की। इस आलोचना में सिद्धांतों को बल होता है था। अब देखिए इंटरेस्टिंग बात क्या है कि जब शुरुआत में भी कांग्रेस पार्टी की आलोचनाएं हो रही हैं, बुराइयां हो रही है, कांग्रेस पार्टी एक शासक दल है और शासक दल की एक नॉर्मल बात है कि बुराइयां होती हैं, उनमें कमियां निकाली जाती हैं, और शासक दल में कमियां निकालना, उन पर निगरानी रखना, उन पर नजर रखना भी एक अच्छे और स्वस्थ लोकतंत्र की निशानी है। अब देखिए, पर यहाँ पर एक बड़ी अच्छी बात बोली कि सुचिंतित आलोचना हुआ करती थी और सिद्धांतों को बल हुआ करता था। सबसे पहली बात इन्होंने क्या बोला कि आलोचना हो रही है, कांग्रेस की आलोचना हो रही है, और कांग्रेस अभी एक पार्टी के रूप में ना देख करके आपको कैसे देखना है, एक शासक दल के रूप में देखना है। रूलिंग पार्टी और शासक दल पे या रूलिंग पार्टी पे हमेशा आलोचनाएं होती हैं, परंतु इन्होंने आलोचना में दो बड़ी बातें इंपॉर्टेंट कही है। पहली बात तो क्या कहा, सुचिंतित आलोचना है। सुचिंतित का मतलब ये हो गया कि कोई आलोचना करी जा रही है तो वो गलत नहीं है, ठीक है, एक अच्छी चिंता से कि हाँ नहीं देखो ऐसा करो, इससे देश का और विकास होगा और ही अच्छा होगा, तो सुचिंतित आलोचना करी जा रही है। दूसरी बात, सिद्धांतों पर बड़ा बल दिया गया है, कोई भी बात हवा में नहीं करी गई, सब बातों को किसी ना किसी रीजन पे रखा गया है कि अगर कांग्रेस ये काम कर रही है तो ये गलत कर रही है और इसके पीछे हम ये रीजन देते हैं। हर बात पे सिद्धांत, प्रिंसिपल्स रहे, कहीं पर भी ये बात नहीं आई कि नहीं नहीं साहब बस बोल दिया क्योंकि हम विपक्ष में बैठे हैं, ऐसा नहीं है। जब भी कोई भी बात रखी गई है, सिद्धांतों को बल दिया गया है और सुचिंतित आलोचना करी है, ऐसी आलोचनाएं करी है जो देश के लिए बेहतर हो, जो अच्छी हो और कांग्रेस की जो कमियां हैं उन कमियों को दूर करा जाए। और देखिए हमेशा एक बात यह भी ध्यान रखिएगा, चाहे हमारा व्यक्तिगत जीवन हो या कोई भी हो, जब कोई व्यक्ति हमें कमी निकालता ना तो वो व्यक्ति गलत नहीं है, वो व्यक्ति हमें और बेहतर बनाने की कोशिश करता है। उसी प्रकार से जब शासक दल पर विपक्ष वाले कमियां निकालते हैं तो वो हम और देश में और बेहतर करने की कोशिश करते हैं कि नहीं नहीं साहब और बेहतर होना चाहिए, क्योंकि हम अपने बारे में, हम हमारे देश के बारे में हम ही समझ सकते हैं और हम ही सोच सकते हैं ये अच्छा है और ये गलत है, और गलत को ठीक करना भी आवश्यक होता है, जरूरी होता है।
विपक्षी दलों ने शासक दल पर अंकुश रखा और बहुधा इन दलों के कारण कांग्रेस पार्टी के भीतर शक्ति संतुलन बदला। देखो अब जो विपक्षी दल है उन्होंने शासक दल पर अंकुश रखा, कंट्रोल रखा। लोकतंत्र में यह भी जरूरी है, ठीक है। लोकतंत्र में, लोकतंत्र की एक क्या पहचान है, लोकतंत्र की एक पहचान है वहां की जो कानून व्यवस्था होती है वो संविधान के अनुसार चलती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि वो संविधान के अनुसार कानून व्यवस्था चलती है। और संविधान का एक बड़ा गुण यह है कि वो शासक पर अंकुश लगाना सिखाता है कि जो भी शासक है, शासक पर अंकुश लगाना, कंट्रोल रखना, ये संविधान पावर देता है। और जब शासक पर अंकुश लगाना संविधान शक्तियां देता है तो ऐसी बात को हम लोग संविधानवाद कहते हैं। क्या कहते हैं? संविधानवाद कहते हैं। ये सब कुछ आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है, क्योंकि संविधान का एक ये भी तो काम है ना कि भाई शासक पर अंकुश लगाए। अब शासक पर अंकुश लगाने के लिए क्या करा है, जैसे एक तो न्यायपालिका को स्थापित करा, न्यायपालिका क्या है, बिल्कुल फ्री है। उसके अलावा विपक्षी दल रखना, यह भी क्या है, शासक दल पर अंकुश लगाना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जनता को सारी शक्तियां देना। जैसे कि भारत की प्रस्तावना में, भारत के संविधान की प्रस्तावना में क्या लिखा है, हम भारत के लोग। स्टार्टिंग कहां से हुई है, हम भारत के लोगों से, we the people of India से हुई है। मतलब सारी की सारी शक्तियां, सारी पावर किसको सौंपी गई है, जनता को सौंपी गई है, भारत के लोगों को सौंपी गई है। अगर भारत के लोग एक्टिव रहते हैं, जागरूक रहते हैं, तो शासक पर अंकुश लगा करके रखेंगे। और लोग कैसे लगाएंगे, लोग अपने नेताओं के द्वारा लगाएंगे। उन्होंने जिनको चुना है वो उनको बोलेंगे कि ये पार्टी या ये सरकार है, ये सही काम नहीं कर रही है, आप सही काम नहीं करो, इसको सही करिए। तो विपक्षी दलों ने शासक दल पर अंकुश रखा, हमेशा कंट्रोल लगा करके रखा। और शासक पर कंट्रोल होना जरूरी है। शासक पे अगर कंट्रोल नहीं होगा तो लोकतंत्र से तानाशाह या सैन्य शासन में बदलते समय नहीं लगती, देर नहीं लगती। आप क्लास नाइन्थ की किताब उठा करके देख लीजिएगा, उसमें पाकिस्तान की स्टोरी पड़ेगा, पाकिस्तान में कब सेना शासन लागू होता है, कब लोकतंत्र होता है, पता ही नहीं चलता। बड़ा ही कंफ्यूजन सिस्टम वहां पर चल रहा है। पर वो क्यों? क्योंकि वहां पर शासक पर कंट्रोल नहीं है, जनता एक्टिव नहीं रह पा रही है। इन दलों के कारण कांग्रेस पार्टी के भीतर शक्ति संतुलन बदला। अब देखो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, कांग्रेस पार्टी के भीतर शक्ति संतुलन बदला। कांग्रेस पार्टी के अंदर अंदर, कांग्रेस पार्टी के अंदर अंदर जो शक्ति संतुलन है, जो पावर बैलेंस करना है, वो चेंज हुआ है। उसका मतलब यहां पर ये कह सकते हो आप, कैसे मान लीजिए कि अगर कोई विपक्ष वाला सरकार पे आलोचना कर रहा है, सरकार की बुराई कर रहा है कि सरकार जैसे मान लीजिए महिलाओं के विरोध में है, ठीक है, तो फिर यहाँ पर क्या करती है कांग्रेस, अपने भीतर ही अपने संगठन में महिलाओं को थोड़ा सा ज्यादा पद देती है और वहां पे क्या है थोड़ा सा जो बैलेंस करने की कोशिश करती है पावर को कि नहीं भाई सबको क्या है बराबर का प्रतिनिधित्व मिले। इन दलों ने लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प की संभावना को जीवित रखा। ऐसा करके इन दलों ने व्यवस्थाजनीय रोष को लोकतंत्र विरोधी बनने से रोका। इन दलों ने लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प की संभावना रखी। बस बार बार वही बात घूम करके आती है। हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर आप कॉन्सेप्ट पे काम करेंगे तो आपको कोई भी किसी भी चीज की परेशानी नहीं आएगी, कभी ऐसी कोई बात नहीं होगी जो आपको नहीं समझ में आए। अब भी मैंने आपको क्या बताया, लोकतंत्र बात करता है चयन के अवसर की, राइट टू चूज की बात करता है, आपको चुनने का अवसर होना चाहिए। तो ये क्या कह रहा है कि लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प की संभावना को जीवित रखा। अब आपसे पूछ लिया जाए आपसे कभी ऐसा सवाल पूछ ही लिया जाए, क्योंकि आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हैं, कोई पूछ ले अरे यार क्या मतलब था शुरुआत में पार्टियों का, है? कोई मतलब नहीं था पार्टियों को, पता तो था ही जीतनी तो कांग्रेस ही थी जी, जब कांग्रेस को जीतना था तो दूसरी पार्टियों का क्या अर्थ है। या जैसे आज के समय में आपसे पूछ ले, अभी जैसे मैंने आपको कहा कि 1947 से लेकर के 1947 से लेकर के 89 तक कांग्रेस का दौर रहा, 1989 से 2014 तक गठबंधन सरकारों का दौर रहा और 2014 से बीजेपी का दौर चल रहा है, समय चल रहा है। आज आपको कोई काफी व्यक्ति ऐसा कह सकता है कि यार बीजेपी को चुनाव जीतना है तो बाकी दूसरी पार्टी क्यों खड़ी होती है, उनको भी पता है कि अभी बीजेपी की लहर है, बीजेपी चुनाव जीतेगी। ऐसा उस समय भी सवाल खड़ा किया जा सकता है जब सबको पता था कांग्रेस चुनाव जीतेगी तो दूसरी पार्टी क्यों है, इसका क्या रोल है, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो फिर आप जवाब देंगे कि उनकी इंपॉर्टेंस क्यों है, लोकतंत्र को बचाने के लिए। लोकतंत्र को बचाने के लिए, लोकतंत्र को बचाने के लिए क्यों? क्योंकि लोगों को मिलेगा अवसर। लोगों को किस चीज का अवसर मिलेगा? चयन का अवसर मिलेगा कि नहीं साहब हम कांग्रेस नहीं, हम इस पार्टी को भी चुन सकते हैं, और आज के दौर में कहूं तो बीजेपी नहीं, हम इस पार्टी को भी चुन सकते हैं। लोगों को लोकतंत्र को बचाने का अवसर के लिए क्या है, ये जरूरी है कि वहां पर विपक्ष भी हो और वहां पर बहुत सारी पार्टियां भी हो जिनके पास लोगों को चुनने का अवसर मिले। तो लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प की संभावना को जीवित रखा। तो इतनी पार्टियां रही तो उसने क्या करा कि विकल्प की जो संभावना उसको जीवित रखा कि नहीं नहीं बदला जा सकता है। कांग्रेस ये ना सोचे कि नहीं नहीं साहब हमारी सरकार गिरेगी नहीं, कभी भी दूसरी पार्टी भी आ सकती है, क्योंकि लोगों के पास चुनने का अवसर है, उनके पास ऑप्शंस है, ऑप्शंस हैं तो पॉसिबल है, कुछ भी कर सकते हैं। ऐसा करके इन दलों ने व्यवस्थाजन्य रोष को लोकतांत्रिक विरोधी बनने से रोका। देखो व्यवस्थाजन्य रोष, रोष का मतलब ये एक तरीके से कह सकते हैं आप नाराज हो, गुस्सा हो, आक्रोश, ऐसा। अब क्या बोला, व्यवस्थाजन्य, व्यवस्थाजन्य मतलब जो व्यवस्था से जो पैदा हुआ हुआ गुस्सा। जैसे आज आपको भी कहीं कहीं कभी कभी गुस्सा आता होगा, अरे यार पता नहीं कैसा सिस्टम है भारत का, ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है, ये ऐसा होता है। तो उससे क्या होगा, जो सिस्टम जो चल रहा है ना, उस सिस्टम से आपको थोड़ा सा गुस्सा है, और वो सिस्टम चला कौन रही है, वो सिस्टम चला रही है सरकार। भाई आप में जो गुस्सा है, जो व्यवस्था से आपका गुस्सा है, और इस व्यवस्था को चला कौन रहा है, सरकार चला रही है। मतलब मैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से ये कह सकता हूं कि सरकार से आप थोड़ा सा गुस्सा हो, तो ये जो सरकार से जो गुस्सा है ना, इस सरकार पे गुस्सा जायज है। यहाँ पर पार्टियां वही कर रही है कि सरकार से गुस्सा है, व्यवस्था से गुस्सा है, परंतु उस बात को लोकतंत्र के तरीके में ही बोला है, सरकार की आलोचना करी है, उस व्यवस्था में सुधार करने की बात उन विपक्षी दलों ने करी है। कभी भी इस व्यवस्थाजन्य रोष को लोकतंत्र विरोधी बनना नहीं दिया। हमेशा कोशिश ये करी कि जो भी कुछ भी हो लोकतंत्र के दायरे में हो। ये जो गुस्सा है, ये जो आक्रोश है, कभी भी लोकतंत्र विरोधी बनाना नहीं चाहा। कभी भी ये नहीं सोचा उस समय के जितने भी लीडर्स थे, कभी किसी ने नहीं सोचा कांग्रेस को पूरा खत्म कर करके हम लोग क्या करें, हमारी पार्टी स्थापित कर ले, या कांग्रेस ने कभी ऐसा नहीं सोचा कि नहीं नहीं सारी पार्टियों को खत्म करके हम हमारी तानाशाही स्थापित कर ले। नहीं, लोकतंत्र को बचाने की कोशिश हुई है, चाहे व्यवस्था से सरकार से गुस्सा हो, और वो गुस्सा, वो आलोचनाएं भी जो क्या है, किस प्रकार से करी गई है, सिद्धांतों के बल पे आलोचना करी गई है।
इन दलों ने ऐसा नेता तैयार किया जिन्होंने आगे के समय में हमारे देश की तस्वीर को संवारने में अहम भूमिका निभाई। तो ऐसे बहुत से नेता उस समय में तैयार हुए जिन्होंने आगे जाकर के हमारे देश की तकदीर को बदलने में, हमारे देश की तस्वीर को संवारने में, सुधारने में बड़ी एक अहम भूमिका निभाई। जैसे मैं बात करूं जयप्रकाश नारायण जी, ठीक है, समाजवादी नेता थे, ठीक है, बहुत से ऐसे नेता हैं, मैंने एक ही नाम आपको पास रखा है। शुरुआती सालों में कांग्रेस और विपक्षी दलों के नेताओं के बीच पारस्परिक सम्मान का गहरा भाव था। ये मुझे सही बताऊं तो मुझे पूरे चैप्टर में सबसे इंटरेस्टिंग बात ये लगी, बहुत मतलब मेरे दिल को छू जाती है ये बात। क्या बोला है, शुरुआती सालों में कांग्रेस और विपक्षी दलों के जो नेता है उनमें पारस्परिक सम्मान का भाव था। अब क्या कहना चाहता है, जैसे आप लोग आज लिखते हो ना भाई प्लस भाई भाई भाई, ठीक है ना, ऐसा उस समय में ये लिख सकते हैं कि कांग्रेस प्लस नॉन कांग्रेस, ठीक है ना, कांग्रेस प्लस नॉन कांग्रेस, दोनों में आप कह सकते हैं सम्मान। ऐसा नहीं है कि कांग्रेस दूसरी पार्टी के जो बड़े नेता है उनका सम्मान नहीं कर रही है, गैर कांग्रेसी पार्टी के लोग कांग्रेस के नेताओं का सम्मान नहीं कर रहे हैं। दोनों में बड़ा सम्मान है, दोनों में ही बड़ा प्यार है, दोनों में एक दूसरे के प्रति रेस्पेक्ट, एक दूसरे के विचारों के प्रति रेस्पेक्ट, उनका सम्मान, उनके ज्ञान का सम्मान, उनकी विचारधारा का सम्मान, उनके विचारों का सम्मान किया जाता था। तो यही बात यहां पर कही गई कि कांग्रेस और विपक्षी दलों के नेताओं के बीच पारस्परिक सम्मान का गहरा भाव था, ठीक है। मतलब बहुत ऐसा नहीं था कि नहीं नहीं साहब हमारी विचारधारा अलग है तुम्हारे अलग है, लड़ेंगे और कुछ करेंगे गलत नहीं, सम्मान था कि नहीं नहीं ठीक है आपकी विचारधारा जो भी हो हमारी जो भी हो, परंतु हमारे बीच में जो सम्मान है वो बना रहना चाहिए। स्वतंत्रता की उद्घोषणा के बाद अंतिम सरकार ने देश का शासन संभाला, आप सभी को ये बात पता है। इसके मंत्रिमंडल में डॉक्टर अंबेडकर और श्यामा प्रसाद मुखर्जी जैसे विपक्षी नेता शामिल थे, ठीक है। अब आपको ये बात पता ही होगा कि डॉक्टर अंबेडकर थोड़ा सा कांग्रेस से खफा खफा से थे, ठीक है, नाराज थे, कांग्रेस से नाराजगी थी कि नहीं नहीं भाई कांग्रेस ठीक नहीं है। उस समय आप ये भी कह सकते हैं कि दूसरा विकल्प भी नहीं रहा होगा। और मैं वापस ये कहता हूँ कि नाराजगी का मतलब ऐसा भी नहीं था कि नहीं नहीं बिल्कुल ही टर्म्स नहीं, मतलब सम्मान का जो भाव है वो है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी काफी बातों को लेकर के कांग्रेस से नाराज थे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बारे में आज हम पढ़ेंगे भी, ठीक है, विशेष में। और जैसे श्यामा प्रसाद मुखर्जी भारतीय जनसंघ के संस्थापक रहे हैं, उसके अलावा हिंदू महासभा के नेता रहे हैं, तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी की एक अलग विचारधारा थी कांग्रेस से कि नहीं नहीं कांग्रेस जिन चीज़ों पर काम कर रही है वो थोड़ा और सही तरीके से होना चाहिए। जैसे हम लोग कहें कि ये माना था भारतीय जनसंघ ने कि जब 1964 में परमाणु परीक्षण चीन ने कर लिया तो हमें भी कर लेना चाहिए, ठीक है, और जो पूरी जो भारतीय संस्कृति है उसी के अनुसार भारत को आधुनिक भारत बनाना चाहिए, ये सब विचार थे। उन्हीं विचारों में शामिल श्यामा प्रसाद मुखर्जी का नाम आता है। डॉक्टर अंबेडकर का नाम आप विशेष करके देखें तो शोषित वंचितों के उत्थान के लिए आता है कि भाई उनका भला कर रहा, उनके मसीहा के रूप में जाना जाता है। तो थोड़ा सा उनको उस समय ये मन में कहते हैं कि कांग्रेस के प्रति ये नहीं था कि कांग्रेस ने उस समाज के लिए, उस समुदाय के लिए काम करा, तो थोड़ा सा कांग्रेस और डॉक्टर अंबेडकर के और कांग्रेस और श्यामा प्रसाद मुखर्जी के अच्छे मतलब संबंध इन द सेंस विचारों में संबंध अच्छे नहीं थे, दोनों के अलग अलग विचार थे, परंतु उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी जब मंत्रिमंडल बनाया गया तो उसमें डॉक्टर अंबेडकर जी को भी स्थान दिया गया और श्यामा प्रसाद मुखर्जी को भी स्थान दिया गया। दोनों को मंत्री बनाया गया, डॉक्टर अंबेडकर को कानून मंत्री बनाया गया और श्यामा प्रसाद मुखर्जी को मंत्री बनाया गया। दोनों ही विपक्षी नेता थे, कांग्रेस से विचार नहीं मिलते थे, परंतु कांग्रेस का इन नेताओं के प्रति सम्मान और इन नेताओं का कांग्रेस के और कांग्रेस के नेताओं के प्रति सम्मान, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात। देखो अब विपक्ष में है और विपक्ष में भी ऐसे नहीं बहुत अच्छी खासी वाली आलोचना करते हैं और आलोचना पूरे सिद्धांत के बल पे करते हैं, खूब आलोचनाएं करते हैं, पर ऐसा नहीं है कि नहीं नहीं साहब इस नेता को बिल्कुल ही साइड कर दो, इस नेता को हटा दो, इसको नेता को चुनाव हरा दो, नहीं, बिल्कुल। ये आप ये भी देखिए कि मतलब ये लोग जब इलेक्शंस हार रहे हैं तो उनको राज्यसभा में भी पहुंचाया जा रहा है कि नहीं नहीं आपकी जरूरत है, संसद को आपकी जरूरत है, आप राज्यसभा में भी बैठिए। ये एक उस समय का मतलब कह सकते हैं एक बड़ा दिल सरकार का हुआ करता था। और पार्टियों में अपनी विचारधारा के प्रति हो सकता है कि अलग-अलग सोच रखते हो, परंतु जो सच में था उसका सम्मान किया जाता था, व्यक्ति का सम्मान किया जाता था, उसके ज्ञान का सम्मान किया जाता था। चलिए अब आपको पहले मंत्रिमंडल की तस्वीर दिखाते हैं, ठीक है। और ये तस्वीर आपकी एनसीईआरटी से ही ली गई है, तो इसलिए जरूर इसको एक बार देखिएगा। 1948 में चक्रवर्ती राजागोपालाचारी जी ने गवर्नर जनरल के पद की शपथ ग्रहण के बाद नेहरू जी का मंत्रिमंडल, यहां से शुरू करते हैं। यहां से अगर सबसे पहले शुरू करें तो यह है रफी अहमद किदवई जी, इसके बाद है बलदेव सिंह जी, ये मौलाना आजाद जो भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने, ये जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री भारत के, और उस समय फॉरेन मिनिस्टर भी जो संभाला, विदेशी मंत्रालय भी संभाला, वो नेहरू जी ने संभाला। उस समय चक्रवर्ती राजा गोपालचारी जी, सी राजा गोपालचारी जी, जिनके बारे में हम आज पढ़ेंगे, जिनको राजा जी भी कहा जाता था, ये महान शख्सियत सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, ये राजकुमारी अमृत कौर जी, ये हैं जॉन मथाई, और उसके बाद है जगजीवन राम जी। जॉन मथाई मतलब पहले ऐसे मिनिस्टर थे, रेलवे मिनिस्टर रहे हैं, इन्होंने मतलब इस्तीफा दे दिया था कि अगर रेलवे में जो कुछ दुर्घटनाएं हुई उस पर अपनी जिम्मेदारी मानते हुए इस्तीफा दिया था। जगजीवन राम जी, अगर आपने नाम सुना हो, मीरा कुमार का नाम सुना हो, जो लोकसभा की अध्यक्ष रही हुई है, बिहार से नेता है, कांग्रेस की जानी मानी नेता रही है, लेडीज है, ठीक है। वो मीरा कुमार, कुमार वहाँ सरनेम बिहार में लगता ही है, तो जगजीवन राम जी की वो बेटी ही है मीरा कुमार जी, ठीक है। फिर इधर हम लोग आ जाते हैं तो श्री गाडगिल जी हैं, ये श्री नियोगी जी हैं, ये डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर हैं, ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी हैं, ये गोपाल स्वामी अयंगर और ये जयराम दास दौलत राम, ठीक है। अगर आप टोटल काउंट करते हैं तो देखिए इधर से शुरू करते हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen और नेहरू जी के समेत फोर्टीन। तो टोटल मंत्रिमंडल में कितने लोग थे? चौदह लोग थे। सी राजागोपालाचारी जी उस समय गवर्नर जनरल के तौर पर हैं, तो चौदह लोगों को मंत्रिमंडल में जगह दी नेहरू जी के समेत।
जवाहरलाल नेहरू अक्सर सोशलिस्ट पार्टी के प्रति अपने प्यार का इजहार करते थे, ठीक है। तो सोशलिस्ट पार्टी के प्रति और समाजवाद के विचार के प्रति नेहरू जी का झुकाव था। उन्होंने जयप्रकाश नारायण जैसे समाजवादी नेताओं को सरकार में शामिल होने का न्योता दिया। तो अब देखिए जयप्रकाश नारायण जी समाजवादी नेता है, तो उनको भी अवसर दिया कि आइए आप सरकार में बैठिए और सरकार को चलाइए। अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदी से इस किस्म का निजी रिश्ता और उसके प्रति सम्मान का भाव दलगत प्रतिस्पर्धा के तेज होने के बाद लगातार कम होता गया। तो देखो अपनी राजनीतिक प्रतिद्वंदी पॉलिटिकल कंपटीशन होने के बावजूद भी जो निजी रिश्ता था, जो पर्सनल जो रिलेशन थे नेताओं के बीच में और उनके प्रति जो सम्मान का भाव था ना, वो अब धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। अब पार्टी बड़ी हो गई, नहीं साहब मेरी पार्टी है, हमारी पार्टी, हमारी पार्टी में जो है बस वो ठीक है और बाकी जो है वो बेकार नहीं। तो जैसे जैसे ये दलगत पार्टी का कंपटीशन बढ़ता गया ना, वैसे वैसे जो निजी संबंध थे, जो निजी एक व्यक्ति के प्रति सम्मान था, वो सम्मान कम होता गया। पार्टी का कंपटीशन बढ़ता गया और निजी जो संबंध है वो खत्म होते गए या वो सम्मान खत्म होता गया। इस तरह अपने देश में लोकतांत्रिक राजनीति का पहला दौर एकदम अनूठा था। तो पहला दौर क्यों, अभी हम और भी बहुत सी कहानियां पढ़ेंगे, जैसे जैसे आप इस चैप्टर, इस किताब के आगे के चैप्टर्स में जानेंगे, हम बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं, बहुत कुछ जानने वाले हैं, अलग जो बातें हैं वो जानेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ एक पहला दौर है, ये स्टार्टिंग जो फेज है वो फेज था, वो बड़ा ही अनूठा था, मतलब हम कह सकते हैं काफी अलग है। राष्ट्रीय आंदोलन का चरित्र समावेशिता, इसकी अगुवाई कांग्रेस ने की थी। तो राष्ट्रीय आंदोलन का चरित्र भी कैसा था, समावेशी था, मतलब सबको साथ लेकर के चलने वाला था, अगुवाई तो लीडरशिप कांग्रेस ने की थी। राष्ट्रीय आंदोलन के इस चरित्र के कारण कांग्रेस की तरफ विभिन्न समूह, वर्ग और हितों के लोग आकर्षित हुए। तो राष्ट्रीय आंदोलन के कारण ही क्या हुआ, कांग्रेस की तरफ काफी लोग जुड़ गए, काफी अलग-अलग समूह जुड़ गए, लोगों का जुड़ना शुरू रहा। सामाजिक और विचारधारात्मक रूप से कांग्रेस एक व्यापक गठबंधन के रूप में उभरी। ये हम पूरा टॉपिक पढ़ चुके हैं, कांग्रेस एक सामाजिक और विचारधारात्मक गठबंधन। आजादी की लड़ाई में कांग्रेस ने मुख्य भूमिका निभाई थी और इस कारण कांग्रेस को दूसरी पार्टियों की अपेक्षा बढ़त प्राप्त थी। तो ये जो पहला दौर है, स्टार्टिंग के जो चुनाव रहे, उसमें कांग्रेस को दूसरी पार्टियों की तुलना में ज्यादा वोट्स मिले, ज्यादा सीटें मिली, क्योंकि आजादी की लड़ाई में कांग्रेस का एक बड़ी भूमिका थी, एक मुख्य भूमिका कांग्रेस ने निभाई। सत्ता पाने की लालसा रखने वाले हर व्यक्ति और हर समूह को अपने अंदर समाहित करने की कांग्रेस की क्षमता जैसे जैसे घटी, वैसे वैसे दूसरे राजनीतिक दलों को महत्व मिलना शुरू हुआ। तो जब तक कांग्रेस में सारे समूहों को, सारे सामाजिक दलों को एक साथ जोड़ने की क्षमता थी, तब तक कांग्रेस पावरफुल रहा, कोई दूसरी विपक्ष की पार्टी नहीं खड़ी हो सकी। परंतु जब कांग्रेस में क्षमता खत्म हो गई या कम होती गई, तो वो अलग-अलग समूहों ने अपनी अलग-अलग पार्टियां बनाई और वही कांग्रेस के विपक्ष में जाकर के बैठने लगी। इस तरह कांग्रेस का प्रभुत्व देश की राजनीति के सिर्फ एक दौर में रहा। तो एक दौर, एक एरा, एक समय कहेंगे जब कांग्रेस का दौर रहा, और उसी को हमने क्या कहा बच्चों, कांग्रेस प्रणाली, या हम कह सकते हैं कांग्रेस सिस्टम उस दौर को कहा गया है कि उस समय पूरा का पूरा कांग्रेस का सिस्टम चला है, पूरा कांग्रेस के हिसाब से सब कुछ चला है। अब बात करते हैं स्वतंत्र पार्टी की।
कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में जमीन की हदबंदी, खदान के व्यापार, सरकारी अधिग्रहण और सरकारी खेतों का प्रस्ताव पास हुआ। तो कांग्रेस का जब नागपुर अधिवेशन हुआ तो उसमें सरकार ने कुछ बातें रखी कि भाई कुछ जमीन जो है वो एक हद तक रहे, उसके बाद जमीन ना ले, खदान का व्यापार, इन सब पे सरकार की कुछ बातें हैं। इसी के बाद उन्नीस सौ उनसठ के अगस्त में स्वतंत्र पार्टी अस्तित्व में आती है। इंपॉर्टेंट कब आई है? 1959 के अगस्त में आई है। इस पार्टी का नेतृत्व सी राजागोपालचारी, के एम मुंशी, एन जी रंगा और मीनू मशानी जैसे पुराने कांग्रेस नेता कर रहे थे। ये पार्टी आर्थिक मसलों पर अपनी खास किस्म की पक्षधरता के कारण दूसरी पार्टियों से अलग थी। अब इनके आर्थिक मसले कैसे? इस स्वतंत्र पार्टी चाहती थी कि सरकार अर्थव्यवस्था में कम से कम तर हस्तक्षेप करे। इनका मानना था कि समृद्धि सिर्फ व्यक्तिगत स्वतंत्रता के जरिए ही आ सकती है। देखो, अब दूसरी पार्टियों की तुलना में स्वतंत्र पार्टी किस प्रकार से अलग थी? आर्थिक मसलों को लेकर के अलग थी। ये बिल्कुल दूसरी पार्टियों की तुलना में आर्थिक रूप से बिल्कुल अलग सोचती थी। इस पार्टी का यह मानना था कि अर्थव्यवस्था में कम से कम हस्तक्षेप किसका हो? सरकार का हो। मतलब इनकी जो विचारधारा है, आप कह सकते हो कि एक प्रकार से पूंजीवादी वाली जो विचारधारा है वो है। परंतु कांग्रेस जो है, कांग्रेस की कैसी विचारधारा है? कांग्रेस की समाजवादी वाली विचारधारा है। इसलिए ही मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाने के बावजूद भी कांग्रेस का झुकाव समाजवाद की तरफ था। इसीलिए पंचवर्षीय योजना, फाइव ईयर मॉडल सरकार चला रही है, गरीबों के लिए, पिछड़ों के लिए सरकार नई नई योजनाएं चला रही है। इसके अलावा आपने देखा था लैंड सीलिंग एक्ट लेकर के आई थी, भूमि सुधार कानून लेकर के आ रही है, लैंड रिफॉर्म्स एक्ट सरकार लेकर के आई, ठीक है, भूमि पर नियंत्रण लगाए, इससे ज्यादा भूमि नहीं रखेंगे, जमींदारों से भूमि छीनी गई, ये सब कुछ काम कांग्रेस ने करे हैं। परंतु इन सारे कामों के स्वतंत्र पार्टी विरोध में, क्योंकि स्वतंत्र पार्टी का मानना है कि पूंजीवादी जो विचारधारा वो बेहतर है, सरकार का कम से कम कंट्रोल होना चाहिए और व्यक्तिगत स्वतंत्रता सरकार को देनी चाहिए कि हाँ जिस व्यक्ति को जो करना है वो करे, सरकार उसमें इंटरफेयर, सरकार उसमें दखल अंदाजी नहीं करेगी, सरकार आप पे रोक टोक नहीं लगाएगी। अगर आपकी इच्छा है, आपका काम करना चाहते हो, आप अपना बिजनेस, अपना धंधा शुरू करना चाहते हो, आप करो, सरकार हस्तक्षेप नहीं करेगी, सरकार किसी प्रकार के लाइसेंस सिस्टम नहीं लगाएगी। ये सब कुछ क्लास इलेवेंथ में economics में पढ़ाया जाता है। स्वतंत्र पार्टी अर्थव्यवस्था में विकास के नजरिए से किए जा रहे राजकीय हस्तक्षेप, केंद्रीकृत नियोजन, राष्ट्रीयकरण और अर्थव्यवस्था के भीतर सार्वजनिक क्षेत्र की मौजूदगी को आलोचना की निगाह से देखती थी। अब देखो स्वतंत्र पार्टी किन किन बातों को लेकर के कांग्रेस की आलोचना कर रही है, इंपॉर्टेंट बात है। सबसे पहली बात बोली राजकीय हस्तक्षेप। सबसे पहली बात क्या बोली है? राजकीय हस्तक्षेप। राजकीय मतलब यहाँ पे सरकार, सरकार का जो हस्तक्षेप है, इकोनॉमी में जो सरकार का हस्तक्षेप है उसको लेकर के स्वतंत्र पार्टी बार बार में कांग्रेस पर वार कर रही है, कांग्रेस की आलोचना कर रही है। दूसरा बोला केंद्रीकृत नियोजन। नियोजन का मतलब क्या है? प्लानिंग। मतलब सारी की सारी जो प्लानिंग हो रही है वो कौन कर रहा है? केंद्र कर रहा है। और कैसे कर रहा है? प्लानिंग कमीशन के द्वारा, या मैं कह सकता हूं योजना आयोग के द्वारा। ये योजना आयोग के बारे में और नीति आयोग के बारे में मैं आपको चैप्टर थ्री में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो योजना आयोग ही कर रहा है और योजना आयोग बता रहा है कि हाँ भैया अच्छा इस वाले राजस्थान में इतना चाहिए इतना ले लो, मध्य प्रदेश में इतना इतना पैसा ले लो, ये ये काम कर लो, मतलब सब कुछ तैयारी कौन कर रहा है, पूरी जो प्लानिंग है वो कौन कर रहा है? केंद्र कर रहा है। और सच में जो प्रॉब्लम है वो किसको पता है? जो स्टेट है, जो लोकल लेवल है उसको पता है।
राष्ट्रीयकरण मतलब हर चीज का सरकार क्या कर रही थी, नेशनलाइजेशन कर रही थी, या हम कह सकते हैं गवर्नमेंट उसको बना रही थी। जैसे मैं आपको बता दूं कि 1969 के दौर में आकर के इंदिरा गांधी जी जब प्रधानमंत्री थी तो उन्होंने 14 प्राइवेट बैंकों को क्या कर दिया था, नेशनलाइज कर दिया था, मतलब सरकार के अंडर में ले लिया था। अर्थव्यवस्था के भीतर सार्वजनिक क्षेत्र की मौजूदगी की आलोचना करी। अर्थव्यवस्था में जो सार्वजनिक क्षेत्र है उसकी मौजूदगी, मतलब सरकार का काफी बड़ा इन्वॉल्वमेंट है, ज्यादा क्षेत्र ज्यादा सेक्टर है वो सरकार के हाथ में, उसकी भी यहाँ पे बुराई करी गई। यह पार्टी आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के हितों को ध्यान में रखकर किए जा रहे कराधान के भी खिलाफ थी। कराधान का मतलब है कर जो लगाया जाता है, जो टैक्स लगाया जाता है, टैक्स लगा चार पांच प्रकार से आय पर टैक्स लगाया जाता है, उनमें सरकार जो अब कांग्रेस समाजवादी थी तो कमजोर वर्गों को हित में देकर के टैक्स लगाती थी, भाई उन पर कम लगा रही है या उन पर टैक्स नहीं लगा रही है, तो उसकी भी यहाँ पे स्वतंत्र पार्टी ने विरोध करा कि नहीं नहीं ये गलत बात है, टैक्स लगना चाहिए जो भी हो, कमजोर वर्ग इसमें ये नहीं देखना चाहिए। इस दल ने निजी क्षेत्र को खुली छूट देने की तरफदारी करी, तो सार्वजनिक क्षेत्र पर रोक और निजी क्षेत्र को फुल छूट, ठीक है, जो प्राइवेट का सेक्टर करना चाहे वो करे। स्वतंत्र पार्टी कृषि में जमीन की हदबंदी, सहकारी खेती और खाद्यान्न के व्यापार पर सरकारी नियंत्रण के विरुद्ध थी। तो यहाँ पे जमीन की हदबंदी, जमीन पर एक लिमिट लगाना, सहकारी खेती करना और खाद्यान्न के व्यापार पर जो सरकार ने कंट्रोल लगा रखा था, ओवरऑल मतलब मैं कहूं यहाँ पर पूरे सिस्टम पर जो सरकार का मतलब आप कह सकते हैं जो अर्थव्यवस्था है, जो पूरी अर्थव्यवस्था है, उस अर्थव्यवस्था पर सरकार का जो नियंत्रण है, सरकार का जो नियंत्रण है या सरकार का जो कंट्रोल है, उस कंट्रोल के विरोध में है, उसका विरोध करी जा रही है, उसकी आलोचना करी जा रही है। और विरोध कर कौन रहा है? स्वतंत्र पार्टी कर रही है, स्वतंत्र पार्टी कर रही है। यह दल गुटनिरपेक्षता की नीति और सोवियत संघ से दोस्ताना रिश्ते कायम रखने को भी गलत मानती थी। जब इनकी विचारधारा ही कौन सी थी, पूंजीवादी थी, तो बिल्कुल वो गुटनिरपेक्षता को भी सपोर्ट नहीं करेंगे, और सोवियत संघ तो बिल्कुल समाजवादी साम्यवादी देश है, तो फिर कैसे ये सोच लेंगे कि नहीं नहीं साहब हम इनको सपोर्ट कर दें। इसने संयुक्त राज्य अमेरिका से नजदीकी संबंध बनाने की वकालत की। अनेक क्षेत्रीय पार्टी और हितों के साथ मेल करने के कारण स्वतंत्र पार्टी देश के विभिन्न हिस्सों में ताकतवर हुई। स्वतंत्र पार्टी ये कहती है कि संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए से हमें ज्यादा संबंध बनाने चाहिए, हमें यूएसएसआर की तरफ नहीं जाना चाहिए, हमें गुटनिरपेक्षता आंदोलन नहीं बनाना चाहिए, हमें अमेरिका के साथ अच्छे संबंध बना करके रखने चाहिए। और जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं हितों के साथ मेल करने के कारण स्वतंत्र पार्टी देश के विभिन्न हिस्सों में ताकतवर हुई। जो वहां की हर एरिया की जो लोकल पार्टी थी उनके साथ स्वतंत्र पार्टी मिली और ज्यादा ताकतवर हुई। स्वतंत्र पार्टी की तरफ अब था कौन, किसने सपोर्ट करा स्वतंत्र पार्टी को? जमींदारों ने और राजा महाराजा आकर्षित हुए। तो क्योंकि जमींदार तो यही चाहते थे कि ये ऐसे लोगों की सरकार बने जो क्या हो निजी क्षेत्र को सपोर्ट करे, ये जो सरकार हमसे हमारी जमीनें छीन रही है, जमींदार सोच रहे हैं वो ना छीनी जाए, तो स्वतंत्र पार्टी को सपोर्ट करो।
भूमि सुधार के कानूनों से इनकी मिल्कियत और हैसियत को खतरा मंडरा रहा था, तो इससे बचने के लिए इन लोगों ने स्वतंत्र पार्टी का दामन थामा। अब जमींदार हो गए, ये सब हो गए, तो जैसे जब भूमि सुधार कानून आया उसमें सरकार कह रही है इतनी जमीन आपको वापस लौटानी पड़ेगी, ठीक है, जो असली किसान है उनको देना पड़ेगा, तो भाई वो सोच रहे हैं यार ये तो भैया बड़ा ही खतरा आ जाएगा, इससे बढ़िया क्या करो स्वतंत्र पार्टी को जिताओ और वो हमारे सपोर्ट में है, वो प्राइवेट सेक्टर को सपोर्ट करने वाली पार्टी है। उद्योगपति और व्यवसाय वर्ग के लोग राष्ट्रीयकरण लाइसेंस नीति के खिलाफ थे, इन लोगों ने भी स्वतंत्र पार्टी का समर्थन करा। अब उद्योगपति और व्यवसाय वर्ग, ये राष्ट्रीयकरण मतलब सरकार हर चीज को गवर्नमेंट में बदल रही थी, उसके खिलाफ थे। और उस समय में मतलब एक इंडस्ट्री, एक बिजनेस खोलने के लिए लाइसेंस लेना पड़ता था और वो लाइसेंस लेने में बड़ी ही डिफिकल्टी आती थी, बहुत ज़्यादा कागजात सिस्टम था, बहुत ज़्यादा ये दिखाओ, ऐसा करो, ये करो, वो करो, मतलब समय काफ़ी निकल जाता था। इस पार्टी का सामाजिक आधार बड़ा संकुचित था और इसके पास पार्टी सदस्य के रूप में समर्पित काडर की भी कमी थी। तो देखो अब सामाजिक जो आधार है वो बड़ा ही संकुचित था। अब उस समय में आप सोचो जहां पर पिचासी प्रतिशत जनसंख्या अशिक्षित हो, ठीक है, जहां पर ऐसे लोग रह रहे हो जो हजारों सालों से शोषित वंचित हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो दलित हो, चाहे वो पिछड़े हो, चाहे वो महिला हो, ठीक है, सिर्फ कुछ गिने चुने लोग ही तो जमींदार थे, कुछ गिने चुने ही तो लोग उद्योगपति थे, कुछ गिने चुने ही लोग तो अमीर थे जो प्राइवेट सेक्टर को सपोर्ट करते थे। तो अब ऐसे कुछ गिने चुनों से आप सरकार तो नहीं बना सकते, ठीक है, जो मतलब आप कह सकते हैं जो बड़ी संख्या थी वो ऐसों की थी जो सच में समाजवाद को मान रही थी और चाह रही थी सरकार हमें ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करे। और समर्पित काडर ना होने का मतलब है एक ऐसी पूरी ऐसी टीम नहीं थी जो बिल्कुल डेडिकेटेड होकर करके क्या वो पार्टी के लिए काम कर रही हो। ऐसा हमने देखा था सीपीआई के पास तो थी। इस वजह से ये पार्टी अपना मजबूत सांगठनिक नेट, नेटवर्क खड़ा नहीं कर पाई, तो इसलिए पूरा अपना संगठन ये पार्टी भी नहीं खड़ा कर पाती। चलिए अब बात करते हैं सी राजागोपालाचारी जी के बारे में, 1878 से लेकर के 1972 तक। ओके, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और साहित्यकार रहे, तो कांग्रेस के काफी वरिष्ठ नेता रहे और साहित्यकार रहे, महात्मा गांधी जी के करीबी रहे, संविधान सभा में भी सदस्य रहे, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल बने 1948 से लेकर 50 तक, आजादी के बाद बने अंतरिम केंद्र सरकार के में भी मंत्री बने, बाद में फिर इनको मद्रास का मुख्यमंत्री बनाया गया, भारत रत्न से सम्मानित पहले स्वतंत्र पार्टी के ठीक है, भारत रत्न से सम्मानित पहले भारतीय, तो सबसे पहले इन्हीं को सम्मानित करा गया। और स्वतंत्र पार्टी के जो संस्थापक हैं वो सी राजागोपालाचारी जी है और इनको राजा जी भी कहा जाता है। अब बात करते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी की, 1901 से लेकर के 1953 तक। हिंदू महासभा के नेता रहे, भारतीय जनसंघ के संस्थापक रहे। भारतीय जनसंघ की जब स्थापना हुई, कब हुई? 1951 में हुई। स्वतंत्रता के बाद नेहरू के मंत्रिमंडल में मंत्री बने। अब आज आपके लिए काम क्या है, आज आपका होमवर्क ये है, ये पता लगा करके मुझे बताइएगा कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी को कौन सा डिपार्टमेंट दिया गया था। जैसे मैंने कहा नेहरू जी ने विदेश मंत्रालय संभाला, जॉन मथाई ने रेलवे मंत्रालय संभाला, डॉक्टर अंबेडकर ने कानून मंत्रालय संभाला, तो इनको कौन सा दिया गया। पाकिस्तान के साथ संबंधों को लेकर अपने मतभेदों के चलते 1950 में इस्तीफा दे दिया। तो पाकिस्तान की बातों को लेकर के कि भाई जो है कांग्रेस का क्या रुख है ऐसा है, तो उस पर लेकर के उन्होंने 1950 में इस्तीफा दे दिया। संविधान सभा के सदस्य रहे, फिर उसके बाद लोकसभा के भी सदस्य रहे। कश्मीर को स्वायत्तता देने के खिलाफ थे।
जो कश्मीर को अनुच्छेद 370 के तहत जो आज़ादी दी गई है उस आज़ादी के भी खिलाफ थे कि बोले नहीं ये गलत है, ठीक है ना। और फिर जैसे बीजेपी भारतीय जनसंघ का ही मतलब आप कह सकते हैं जड़ है, ठीक है, तो बीजेपी की ये हमेशा से ही आइडियोलॉजी रही कि नहीं नहीं जो कश्मीर को जो ये आर्टिकल 370 है ये गलत है। और फाइनली फिर 2019 में प्रचंड बहुमत के साथ बीजेपी सरकार आती है तो फिर वो हटाई देती है उसको। कश्मीर नीति पर जनसंघ के प्रदर्शन के दौरान गिरफ्तार और हिरासत में मौत। फिर कश्मीर की नीति को लेकर के जो जनसंघ ने जब प्रदर्शन करा, गिरफ्तार कर लिया गया और फिर इनकी हिरासत में मौत हो गई। यह है श्यामा प्रसाद मुखर्जी की कहानी। चलिए तो आज के लिए अपना इतना ही। आज ये लेक्चर और ये चैप्टर आपका पूरा कंप्लीट होता है बच्चों, ठीक है बच्चों। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस प्लेटफॉर्म को, इसका दायरा जो है वो बढ़ाइए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाइए, अपने दोस्तों को बताइए कि भाई फ्री एजुकेशन दी जा रही है, अच्छे से पढ़ सकते हैं। हम भी अपना आर्ट्स में हम हमारा करियर बना सकते हैं और करियर बनाने से सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं ये मानता हूँ, हम हमारा इंटरेस्ट पैदा कर सकते हैं। करियर आप कौन से फील्ड में जाते हो नहीं जाते हो वो मैं तय नहीं कर सकता, पर मैं इतना ज़रूर कहता हूँ कि अगर आप क्लासेस लेंगे तो आपको कभी भी आर्ट्स के सब्जेक्ट बोरिंग नहीं लगेंगे, आपका एक इंटरेस्ट पैदा होगा। करियर आपको तय करना, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट पैदा करने के लिए यहाँ पे खड़ा हूँ और उसके लिए मैं पूरी संभावना है, मैं पूरी कोशिश करूँगा। बस आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा इस परिवार को बढ़ाइए और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में नए अध्याय के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।